जो सीबीआई है ना, उसको लेकर बहुत ज्यादा कुतुब मीनार पर मत चढ़ा करो कोई। क्या वो जिस एक्ट से संचालित है वही ना मुख्य होगा। किस एक्ट से संचालित है वो? भाजपा तो तब पैदा भी नहीं हुई थी जब वो एक्ट बना था। ठीक, सीबीआई में रामलाल जाएगा कि मोतीलाल जाएगा, ये सरकार ही तय करती है, चाहे जवाहरलाल जी की हो, चाहे शास्त्री जी की हो, चाहे इंदिरा गांधी की हो, चाहे वाजपेयी की हो, चाहे चरण सिंह की हो। आप समझ गए ना? इसलिए ऐसा भी मत पिक्चर पेंट करिए कि नहीं, नहीं सीबीआई मतलब नहीं नहीं, सीबीआई भी वैसे ही दिल्ली पुलिस स्पेशल एक्ट से चलती है, पता है जानकारी। इसलिए इतना भी हाई तो मत मचाओ यार कि सीबीआई सीबीआई लगे कि नहीं नहीं ये तो अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट से ही चलेगी केवल, ऐसा नहीं है। वो भारत की सरकार के अधीन है। किसने आपसे कहा अधीन नहीं है? Who said this? नहीं आप वकील साहब अब रुक जाइए, अपनी बात केस में कहो, बात तो मनीष सिसोदिया जमानत हो, यहां कहने से क्या लाभ, जाओ दादा कहने से। सत्येंद्र जैन बेचारे कितना दुखी है, साल भर से आप लोग जमानत नहीं कराए उनकी, छोड़ो अब। खैर दूसरी बात मैं कहूं, ईडी में कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा, ये ट्रांसफर कौन करता है? लंदन से होते हैं? नहीं ना, वहीं से होते हैं ना, सरकार के सिस्टम से। कोई सरकार रहे, मनमोहन सिंह थे तो वो करते थे, नरसिंह राव थे तो वो करते थे, देवगौड़ा थे तो वो करते थे, मोदी है तो मोदी करेंगे, क्या दिक्कत है? आप क्या करेंगे क्या? नहीं भाई, लगातार नहीं। तीसरी बात, जज सीबीआई के डायरेक्टर का चयन तीन लोग करते हैं मिलके। जो लोग ये सवाल उठा रहे थे कि सीबीआई का डायरेक्टर, उनको ये समझना चाहिए कि तीन लोग मिलके करते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के प्रधानमंत्री और लोकसभा में नेता विपक्ष। तीन मिलके जिस नाम पर सहमत होते हैं उस आदमी को सीबीआई का डायरेक्टर बनाया जाता। ऐसा नहीं कि इंडिया गेट पे जो पहला आदमी मिल गया चने मुरमुरे खाता हुआ उसी को बुला ले आए, बोले तुम चलो तुम्हें डायरेक्टर बना दे, ऐसे नहीं बना सकता। और भारत में व्यवस्था है कि सरकार पूरी जोर लगा ले फिर भी वो कहे कि हम रामलाल को बनाएंगे और चीफ जस्टिस और एलओपी अगर सहमत नहीं तो नहीं बन पाएगा। इस सच्चाई को तो जानो कि केवल press conference press conference type की राजनीति करोगे कि धक्का धक चाहे जो आरोप लगाओ सट से गली से निकल लो, ऐसा नहीं ना। अब तो इलेक्शन कमीशन के लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चुनाव आयुक्त तो भारत के सब उसी प्रक्रिया से चुने जाएंगे जिस प्रक्रिया से डायरेक्टर सीबीआई चुना जाता है। तो अब इन पे भी आरोप लगाने से गए आप, क्योंकि इनमें चीफ जस्टिस बैठेगा, एलओपी बैठेगा, जब खड़गे जी के के पैनल में शामिल होते हुए डायरेक्टर सीबीआई तय हो रहा है, भारत के मुख्य न्यायाधीश के चलते हो रहा, के पैनल में है तब हो रहा है, फिर क्या तकलीफ है? इसी तरीके से हमेशा होता था। और इससे पहले ये जानकारी के लिए बता दूँ, जब ये व्यवस्था नहीं थी तब 100 परसेंट प्रधानमंत्री ही करते थे। क्या? जब देश में अविच्छिन्न रूप से कांग्रेस का शासन होता था तो प्रधानमंत्री करते थे, जिस पे मन आ जाए उसी को बना देते थे। अब वो नहीं कर सकता कोई, न ये वाले कर सकते न इनके बाद वाले कर पाएँगे, ये भी समझ लीजिए। ये सब मनमोहन सिंह, अरे नरसिंह राव तक चला, फिर जागृति आ गई, नहीं हो पाया। इतना तो मानो। और दूसरी बात मैं कहता हूँ कि जिन जिन लोगों को लग रहा है कि सामाजिक जीवन में जो लोग राजनीतिक जीवन में भाजपा में आ गए वो भ्रष्टाचार उनके मामले बंद हो गए, उन सबके मामले खुलवाने के लिए मैं निवेदन कर रहा हूं समाजवादी पार्टी से, आम आदमी पार्टी से, आरजेडी से, जेडीयू से और जो नई कांग्रेस सबसे, कोर्ट जाइए, हलफनामा दायर करिए ना, भारत माता की सेवा तो करिए। लेकिन आप नहीं जाएंगे ना। आप यहां रोज बताएंगे कि 300 करोड़ का घोटाला है रामलाल का और 1000 करोड़ का श्यामलाल का। मैं कहता हूं मेरे भाई, तुरंत टैक्सी पकड़ो, सुप्रीम कोर्ट जाओ, ये घोटालेबाज तो पकड़े जाए। कोई नहीं जा रहा, मेरी आवाज कोई नहीं सुन रहा। पता भाई ये दावा सब कर रहे हैं कि मुझे पता है कौन कितना बड़ा घोटालेबाज है, मैं शुभेंदु अधिकारी ये और कौन कौन नव राणा और क्या क्या सबको पता है। मैं कहता हूं जाइए, बोले नहीं जाएंगे नहीं। क्यों? बोले प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना। अगर आप मुकदमे में जाएंगे तो आप लीगल फ्रेम में अकाउंटेबल हो जाएंगे। वकील साहब गलत तो नहीं कहा? ने, सब नेता को सबसे बड़ा लाभ मालूम क्या है? क्या बोला और निकल लिया, क्या बहुत झंझट हो जाए तो कह दो मेरा आशय ये नहीं था, तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया, और आदमी हो पीछे पड़ जाए तो माफी मांग लो, कह दो भाई चलो सॉरी, क्या। लेकिन अदालत में जब पिटीशन दायर करेंगे, और एक बात कह के बात समाप्त करूंगा, मनोज मेरे छोटे भाई हैं, सतर्कता विभाग में, वकील साहब आप भी सुनो, संजीव बाबू आप भी और सारिका जी आप भी, सतर्कता विभाग में जब आप किसी के खिलाफ चिट्ठी भेजते हैं ना, यूपी में ऐसा है, मेरे ख्याल से बाकी राज्यों में भी होगा। तो पलट के वो उधर से एक चिट्ठी भेजते हैं, वकील साहब, कृपया इसको शपथ पत्र पर सत्यापित करें इस जानकारी को। क्या गाल बजाने से नहीं, ये जान लीजिए। सतर्कता विजिलेंस कहती है कि आपने चिट्ठी डाली भाई फलाना फलाने चोर हैं, वो कहेंगे इसको सत्यापित करिए, अपने पूरे पैन नंबर, आधार नंबर की फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड लगाने के साथ शपथ पत्र दीजिए स्टाम्प पेपर पर। अच्छी बात है, किसी पर आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं तो इतना कुब्बत तो रखो। मनोज बाबू गलत तो बात नहीं कही, अन्यथा तो सबके लिए ये एंडलेस हो जाएगा, सब किसी भी भले आदमी के चेहरे पर भी कीचड़ लगा के भाग जाएगा कोई। एफिडेविट दो ना कि मैं कह रहा हूं 300 करोड़, 400 करोड़, 5000 करोड़, 10,000 करोड़, और देखिए फिर अदालत में क्या स्थिति बनती। ऐसा क्यों नहीं कर रहे? कोई रोक है नहीं ना? अपने व्यक्तिगत मसले अदालतों में लड़ ही रहे हो ना, देश के लिए भी लड़ लो। मैं सारे विपक्ष के नेताओं से कहता हूं, सुब्रमण्यम स्वामी का करुणानिधि से, जयललिता से, सोनिया गांधी से, राहुल गांधी से कोई जमीन खेत का झगड़ा था? नहीं ना। किसी न किसी की भैंस चुराई थी? नहीं। उन्होंने इतना पेन क्यों लिया? लिया ना। आप तेजस्वी बाबू क्यों नहीं लेते ये पेन? नीतीश बाबू क्यों नहीं लेते? हालांकि नीतीश कुमार की इस मामले में तारीफ करूंगा, वो बहुत ज्यादा फटे में टांग भी नहीं देते किसी के, वो कूल कूल चलते हैं अपना, ठीक है, भाग्य उनके साथ है। लेकिन बाकी लोग ऐसा क्यों नहीं करते? राहुल जी ने कहा कि आ, साइकिल गुंडागर्दी करती है और हाथी जो है वो रुपया खाता है। एक भाजपा उत्तर प्रदेश की रैली में आके कहा था, उनसे कहा जाता कि शपथ पत्र दो, तब देते नहीं ना। चलिए, राजनीतिक मंचों पर ये छूट रहनी चाहिए नेताओं को कि भाई बोल के निकल जाते हैं, लेकिन अदालत में तो जाएंगे तो फिर तो कानून के दायरे में जाना पड़ेगा मित्र। मैं चाहता हूं, समूचे विपक्ष से अपील करता हूं, जितनी शिकायतें आपको टीवी के मंचों पर हैं उन शिकायतों के निस्तारण के लिए अदालत जाइए। दो उदाहरण, सुब्रमण्यम स्वामी और लालू जी का केस। कौन कौन लोग पैरवी कर रहे थे, मैंने उनके नाम भी ले दिए, वो सब लोग अभी हैं, अपनी जेब का पैसा लगा के आते थे दिल्ली, तब बड़े नेता भी नहीं थे ये लोग, है ना।
क्यों नहीं आप लोग जा सकते? अरविंद केजरीवाल कर दे मुकदमा, वो भी तो सबको जानते हैं, कर दे मुकदमा, चार बड़े वकील खड़े करें। नहीं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस से बाहर निकलिए, अदालत के आंगन में आइए, दूध का दूध पानी का पानी करिए। धन्यवाद।